आज ये महत्वपूर प्रेस कॉन्फरेंस है कल या परसों से काफी मीडिया सेक्शन्स में इस बात की चर्चा है और कुछ लोग इसको रिपोर्ट भी कर रहे थे कि 14 तारीके लॉगडाउन के बाद क्या स्थिती रहेगी लॉगडाउन कैसे खुलेगा इस पर भी जो है मीडिया में रिपोर्ट आ रही थे मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आज जो स्थिती है कुल मिलाकर आज पुष्ट केसेस की संख्या 305 है और इस 305 में कल से आज तक में 27 केसेद आए हैं और जो ये 27 केसेद आए हैं इन में से 21 केस तब्ली की जमात के पुष्ट रोगियों के आए हैं जो 27 केसेद आए हैं उन में आगरा से दो जिसमें लखनों से पांच तब्ली की जमात के हैं गौतम बुद नगर से तीन कानपुर नगर से एक ये भी तब्ली की जमात से आए हैं पांच केसेद जो है हमारे पास आज रिपोर्ट हुए हैं शामली से ये पांचों तब्ली की जमात से जुड़े लोग हैं इसके बाद एक केस आया है कौशामभी से एक केस आया है बिजनौर से ये भी तब्ली की जमात से जुड़ावा एक पेशन्ट है सीतापुर्ट से आठ केस आये हैं ये आठो जो है तब्लीGी जमाद से जुड़े हुए हमारे पेशन्स है और प्रियागराज से भी एक केस आया है जो तब्लीGी जमाद से जुड़े हैं यानि कुल मिलाकर अब 305 केसे हमारे पास हो गए हैं और इन 305 केसिज में अब 159 केसिज तबलीगी जमाद से हैं सबसे ज़्यादा केसिज जो तबलीगी जमाद से आए हैं वो आगराज में 29 कुल हो गए हैं लखनों में 12 हो गए हैं गाजियाबाद में 4 लखिमपुर खीरी में 3 कानपुर नगर में 7 वारणासी में 4, शामली में 13, जौनपुर में 2, बागपत में 1, मेरट में 13, हापुड में 3, गाजिपुर में 5, आज़ंगड में 3, चार फिरोजबाद में 1, हरदोई में 3, पतापगड में 13, सहारनपुर में हो गए एक जो है शाजापुर में 2, बांदा में 6, महराजगंज में 4, हात्रस में मिर्दापुर में 2, राइबरेली में 2, औरएया में 1, मारवंकी में 1, कौशामभी में अभी नहीं हैं पिजनौर में 8, शीतापुर में 2, और 1, प्रयागराज में 159 केसेदं हमारे अब तबलीकी जमाच के से जुरता हुए हैं और प्रदेश में 305 केसेदं हैं यानि तबलीकी जमाच भी जादा हो गई तो जो ये मीडिया में एक दो दिन से चल रहा था चौदा के बाद लॉकडाउन का ये देखते हुए कि इसके कारण समवेदन शीलता बढ़ी है और अब हम पहले तो उन लोगों को टेक अप कर रहे हैं जो सीधे पेशन्स हैं लगबग 159 फिर सेकंड स्टेज में उन लोगों को हम डील कर रहे हैं जो उनसे जुड़े हुए थे या उनके साथ रहे हैं और फिर उन लोगों को सी कैटेगरी के लोगों को भी हम ट्रेस कर रहे हैं जो बी कैटेगरी के लोगों से जुड़े रहे हैं या कई न कहीं उनसे contact में आये इस सम्वेदन शीलता के बढ़ने के कारण ये अब सम्भावना है कि 14 अप्रेल के बाद भी lockdown खुल पाएगा कि नहीं ये अभी कहा नहीं जा सकता है क्योंकि ये सम्वेदन शीलता हमारे प्रदेश की बढ़ गई और एक भी case अगर हमारे प्रदेश में र और cases को control किया गया है यदि एक भी case करोना का रह जाता है पूरे प्रदेश में तो lockdown खोलने के बाद पुना वही स्थिती आ जाएगी ऐसे में जो ये जो संख्या हमारी अभी पिछले 3-4-5 दिन में बढ़ी है इसको देखते हुए 14 तारिक के बाद lockdown खुलेगा कि नहीं खु और होगा और समवेदन शीलता जो बढ़ गई है जो कॉंटैक्स की संख्या भी जो बढ़ गई है जो हमारे पास अभी positive cases बढ़ गए है और जो पूरे प्रदेश में आदे से ज्यादा तब्लीजी जमात से जुड़ेवे लोगों की संख्या आ गई है as Corona positive patient तो ऐसे में मैं क जोदा तारीक तक खुलेगा की नहीं खुलेगा यह कहना impossible है और अभी इसमें समय लगेगा